मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के यहाँ ईडी ने छापामारी की और भी साहेबगंज और बड़हरवा में जो कारोबारी हैं उनके घर भी ईडी गई। इस छापेमारी में करोड़ों रुपए कैश बरामद हुए और जो इन्वेस्टमेंट है, चाहे वो ज़मीन से संबंधित हो या कारखाने से या अन्य कहीं, उसके भी कागजात मिले हैं। लेकिन पंकज मिश्रा के घर क्यों पहुंची ईडी और उन कारोबारियों के पास ईडी क्यों पहुंची, अब वो आपको हम बताएंगे। फिलहाल बता दें कि जितने यहाँ छापेमारी की गई, जितने के घर में, उन सभी को नोटिस सर्व कर दिया गया है और 14 और 15 तारीख को डेट दिया गया है अलग-अलग कि आप लोग आइए अपना बयान दर्ज कराने। हमारे सहयोगी आपको बताएंगे। जनता भ्रम में ना पड़े, आखिर ईडी क्यों पहुंची पंकज मिश्रा के घर? उनका, उन पे कोई मामला था जिसको ईडी ने टेक ओवर किया, या फिर जो जिस तरीके से पंकज मिश्रा कह रहे हैं कि पहले ये लोग सीबीआई को लगा दिया, वो रूपा तिर्की प्रकरण मामले में कर रहे हैं और ईडी अब आ रही है, तो इससे हम डरने वाले नहीं हैं। सच्चाई क्या है, जनता को कैसे पता चले कि हाँ कोई ठोस वजह थी इसलिए ईडी पंकज मिश्रा या वहाँ के कारोबारियों के पास पहुंची?
नहीं नहीं बिल्कुल, और हम लोग लगातार यह कोशिश कर रहे हैं कि जो खबरें हैं जिसकी वजह से मैं ईडी पंकज मिश्रा और उनके करीबियों तक पहुंची है, उसके पीछे की वजह एक तो जो सबसे ठोस है वो ये है कि जो बड़हरवा थाने में जो केस दर्ज हुआ था 2020 में, जो साहेबगंज जो प्रवेश शुल्क का जो जो टेंडर होना था और जो टेंडर विवाद हुआ, शंभू भगत जो ठेकेदार जिनके साथ मारपीट हुई उनके द्वारा एक जो एफआईआर दर्ज हुआ था, वो तो एक ठोस वजह है ही। लेकिन लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा था कि क्या कोई मारपीट की घटना को जो है या फिर किसी को टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं करने की वजह से ईडी ने उस केस को टेक ओवर किया और अभी जो है फ़िलहाल पंकज मिश्रा और उनके करीबियों पे जांच चल रही है। लेकिन इसके पीछे की जो वजह है, जो असली वजह ये है कि दरअसल ईडी को पूरे मामले की जब जांच कर रही थी ईडी, जो जिसको पहले हम लोग बोलते हैं कि प्रारंभिक जांच केस टेक ओवर करने से पहले, उस दौरान ईडी को ये कई सबूत ऐसे मिले हैं कि ग्रुप ऑफ कंपनीज बना करके जो है पूरे संथाल के इलाके में पंकज मिश्रा और इनके सहयोगियों के द्वारा जो टेंडर मैनेज होता था उसको लेकर के जो है ईडी चौकन्ना हुई और ईडी जो है कार्रवाई कर रही है। आप देखिए बाबा कि जो लोगों के यहाँ जो छापेमारी हुई है ईडी के द्वारा और कई सारे जो कागजात पकड़ाए गए हैं, उसमें जो 15-16 लोगों का जो नाम है उसमें सुब्रत पॉल और भगवान भगत भी हैं। ये दोनों व्यक्ति जिनके यहाँ अभी छापेमारी हुई छापेमारी हुई है, ये दोनों वो शख्स हैं जो 2020 में जो टेंडर विवाद हुआ था, उस टेंडर में इन लोगों ने बीड भी डाला था। इसके साथ साथ कई लोग जैसे कृष्णा साव हैं, डाहू यादव हो गए, छोटू यादव हैं, भगवान भगत हैं, भावेश भगत हैं, इन लोगों के यहाँ तो छापेमारी हुई हुई, लेकिन ये सारा जो नेक्सस है पूरे संथाल का, जिसको लेकर के ये बताया जाता है कि पंकज जो मिश्रा हैं वो इन लोगों को संरक्षण देते हैं, नेतृत्व करते हैं इन लोगों का, और यही वजह है कि ईडी जो है लगातार जो है छापेमारी कर रही है।
नहीं, ये तो पब्लिक गॉसिप है कि संरक्षण देते हैं या सबूत कुछ नहीं। हम जानना चाहते हैं, दर्शक को ऐसे समझाइए। आप बोल रहे हैं एक टोल का निकला टेंडर, उसमें कई पार्टिसिपेट।
नहीं नहीं, इसको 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 पब्लिक गॉसिप नहीं बोला जा सकता है, क्योंकि वो पब्लिक फोरम में है ऑलरेडी, जिसके तहत अभी दर्शकों को हम लोग ऐसे समझा देते हैं कि कैसे ये पब्लिक गॉसिप नहीं है, बल्कि इसको सबूत के तौर पे देखा जा रहा है। आपको याद होगा कि जब शंभू भगत को धमकाया जा रहा था तो वो पंकज मिश्रा धमका रहे थे। फ़ोन का इस्तेमाल फ़ोन का इस्तेमाल आलमगीर आलम जो कि अभी jharkhand सरकार में मंत्री हैं कांग्रेस कोटे से, उनके फ़ोन का इस्तेमाल हो रहा था।
हाँ, वो तो आल, आलमगीर साहब का फोन था,
अब देखिए कि ये जो ईडी का जो जांच है वो धीरे धीरे आलमगीर आलम तक जो है पहुंचने नहीं नहीं, भाई को टेंडर नहीं मिला, टेंडर लास्ट में शंभू भगत के भाई की कंपनी को मिला, जिसकी उस कंपनी का नाम है सुंदरम इंटरप्राइजेज।
उनके भाई को टेंडर मिला इसलिए।
शंभू भगत के भाई हैं कृष्णनंदन कुमार, इन्हीं को लास्ट में आखिरकार टेंडर मिला। लेकिन कई सारे विवाद इसमें हुए और यही वजह है कि बीच में थाना तक मामला गया और थाना में जो एफआईआर दर्ज हुआ और ग्रुप ऑफ कंपनीज के तहत जिस तरीके से पूरा टेंडर हथियाने को लेकर के जो कोशिशें होती रही है संथाल परगना में, उसकी जांच के दौरान जो है,
मतलब इस ये एक टेंडर का मामला है, ऐसे कई टेंडर है जहाँ पे ग्रुप ऑफ कंपनीज बना के पार्टिसिपेट करते थे लोग ताकि किसी को लाभ और किसी को हानि पहुंचा सके।
हाँ देखिए, इसको आप ऐसे समझिए कि अगर 10-15 लोगों की एक टीम है तो तीन-तीन लोगों की एक टीम बना दीजिए, पाँच, पाँच टीम बनेगी, बन गई। कोई टीम एबीसी हो गया, कोई टीम एक्स वाई जेड हो गया, कोई टीम डीएलएफ हो गया, और इस तरीके से जो है एक ही टेंडर में लोग पार्टिसिपेट करते थे और कोशिश ये करते थे कि बाहरी लोगों को जो है वो टेंडर नहीं मिल सके। आप देखिए कि इसमें जो जब फर्स्ट टाइम जो मारपीट हुई और जिसमें शंभू भगत के द्वारा जो एफआईआर दर्ज कराया गया था, जो कि एक गेटवे बना है एक तरीके से समझिए कि वो एफआईआर PANKAJ mishra और उनके करीबियों तक पहुंचने के लिए ईडी को लेकर के खास करके, आप इसको समझिए कि उस केस में जब एक चंदन कुमार मिश्रा नाम का जो है इंडिविजुअल व्यक्ति बगैर कोई फर्म का, चूँकि जिसमें बोली लगता है बिडिंग में आप जो है सिक्योरिटी मनी डाल करके जो है आप अपना बिडिंग प्रक्रिया में हिस्सा ले सकते हैं। तो चंदन मिश्रा जो एक जो बताया जाता है कि पंकज मिश्रा और आलमगीर आलम के जो भाई थे, अब नहीं रहे, पिछले साल डेथ कर गए अमीरुल आलम, उनकी कंपनी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए जो है वो बोली लगाए पाँच करोड़ रुपए का और फिर वो वापस कर गए। तो ऐसे में होता क्या है, जब बिडिंग अगर दो आदमी लगाता है, अगर मान लिया कि किसी भी चीज़, अगर एक बाइक का बिडिंग चल रहा है, बोली लग रहा है, अगर हम पचास रुपये का बोली लगाए हैं और आप चालीस रुपये का बोली लगाए हैं और आप हम पचास रुपये का बोली लगा करके और लास्ट में हम मुकर जाते हैं कि हम जो है वो बाइक नहीं खरीदेंगे, तो सेकंड जो बीडर होता है, जो बोली सबसे ज़्यादा रहता है, उसको मिल जाता है।
लेकिन जो फर्स्ट बीडर जो मुकर जाता है उसका तो जो पैसा जमा रहता है वो सीज हो जाएगा।
हाँ, लेकिन यहाँ वो पैसा भी नहीं सीज किया। सैंतीस लाख रुपया चंदन कुमार मिश्रा का सिक्योरिटी मनी था, लेकिन सरकार के प्रभाव में वो पैसा भी सीज नहीं किया गया और ये जो पूरा का पूरा उसको पैसा भी लौटा दिया गया। सेकंड बीडर कौन था, ये सवाल बनता है। सेकंड बीडर जो बोली लगाने वाला था, जो एक करोड़ छियालीस लाख रुपया का जो बोली लगाया गया था, वो था I N G cone private limited, जो कि अमीरुल आलम और इफ्तिकार आलम दो पार्टनर हैं। उनकी एक कंपनी है I N G cone private limited, जो कि मंत्री आलमगीर आलम के भाई और उनके एक सहयोगी की कंपनी है। हालांकि उनके भाई पिछले साल नहीं रहे, जैसा कि हमने पहले भी बताया। तो आप समझिए कि इनके कंपनी को मिलने जा रहा था। आलमगीर आलम के मोबाइल से बातचीत हुआ। दूसरा जो सबसे ज़्यादा बोली लगाने वाला था आलमगीर आलम के भाई जो अब नहीं रहे, उनकी कंपनी के द्वारा बोली लगाई गई थी। पहली बोली जो सबसे ज़्यादा लगाया गया था चंदन कुमार मिश्रा के द्वारा लगाया गया था और वो बैक कर गए थे। तो जाहिर सी बात है कि जो छोटे-छोटे और जो वहाँ पे जो टेंडर में पार्टिसिपेट करने वाले लोग थे, शंभू भगत या फिर अन्य अन्य लोग, चूँकि बारह लोग उसमें पार्टिसिपेट किए थे, जिसमें दो लोग ये भी थे, सुब्रत पॉल और भगवान भगत, जिनके यहाँ छापेमारी भी हुई। तो आप समझिए कि कैसे जो है एक नेक्सस बना करके ग्रुप ऑफ कंपनीज के तहत कि एक साथ जो है अगर कोई टेंडर हो रहा है तो दस लोग पार्टिसिपेट कर लो और उसमें कि, किसी और को नहीं मिले इसलिए ज़्यादा बोली लगाया गया। इसी तरीके से अन्य टेंडरों में भी जो है संथाल के पूरे इलाके में यह कोशिश होती थी। तो जब ये इस तरीके की जो तथ्य ईडी को जो मिला है उसके आधार पे ईडी अभी जांच कर रही है। और चूंकि ये तो गेटवे है एक तरीके से, आप देखिए कि पूजा सिंघल को मनरेगा के मामले में जांच शुरू हुआ था और अभी वो जांच किस दायरे में जा रहा है।
तो एक बात ये आती है कि जब ईडी लगभग तीन महीना साढ़े तीन महीने से jharkhand में काम कर रही है, सबको पता है जो बेईमान है वो पैसा निकाल के कहीं ना कहीं रख दिए होंगे या कहीं छुपा दिया होगा, अपनी बुद्धि और अपनी क्षमता के अनुसार उपयोग किया होगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
ईडी छापेमारी क्यों की? अगर ईडी को लगता कि इन लोगों से पूछताछ करनी अमुक अमुक बात में या अमुक अमुक सिलसिले में, तो वो तो नोटिस दे के सर्व करके बुला भी सकती थी। तो क्या सिर्फ ईडी को ये पता था हंड्रेड परसेंट कि पैसा रिकवर होगा इनके घर से छापेमारी में, या फिर उनको लगा कि ये लोग कुछ दस्तावेज और नष्ट कर देंगे, इससे पहले छापा मार दो, उसके बाद उनको नोटिस दे के बुलाओ?
दो तीन चीज़ है। ईडी अब चूंकि इंटरनल उन लोगों का काम करने का अपना एक प्रोसेस है, तो जाहिर सी बात है कि ईडी जब रेड कर रही है कहीं भी, तो खास करके वैसे शख्सियत के पास जो कि बहुत ताकतवर माने जाते हैं, संथाल इलाके में मुख्यमंत्री hemant soren के विधायक प्रतिनिधि हैं, तो जाहिर सी बात है कि सबसे पहले तो कोई ठोस जानकारी मिली होगी कि इनके यहाँ या फिर इनके जो करीबी हैं उनके घरों में कोई कागजात मिलेंगे या फिर पैसों की बरामदगी होगी, जैसा देखने को भी मिला। और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट है, पैसा की बरामदगी जो पाँच करोड़ इकतीस लाख रुपए की जो बरामदगी हुई है, इसके अलावे जो कागजात मिले हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। महत्व इन्वेस्टमेंट के पेपर तो मान लिया जाए कि बाबा आपके यहाँ अगर कोई आता है, सर्च करता है और अगर आप कहीं फ्लैट लिए हैं तो वो कागज़ मिल रहा है, तो वो तो इन्वेस्टमेंट का पेपर तो है ही है।
इन्वेस्टमेंट
सबसे जो बड़ी बात है उन कागजातों में कि डिपार्टमेंटल पेपर उन लोगों के वहाँ से मिला है जो कि बिल्कुल ही गैर सरकारी लोगों के यहाँ बिल्कुल ही नहीं रहना चाहिए था, वैसे वैसे कागजात मिले हैं।
कॉन्फिडेंशियल था।
ईडी के जो प्राइमरी सोर्सेस हैं उनके द्वारा अभी वो हम लोगों तक नहीं बताया जा रहा है। कई सारी जो मजबूरियां हैं वो रहती है अपने अपने विभाग की, लेकिन जो खबरें हैं कि डिपार्टमेंटल पेपर तक जो है बरामद किया गया है ईडी के द्वारा।
शुक्रिया। तो इतना आसान नहीं है और इतनी सरल शब्दों में अगर आपको नेता बता रहे हैं तो इसको ऐसे मत समझिए। ये मामला ईडी तब शुरुआत होती है जब एक टेंडर निकला था और वहाँ से किसी को लाभ और किसी को हानि पहुँचाने के लिए कोई पार्टिसिपेट करता है, फिर वापस चला जाता है, किसके कहने पे होता है। भले ही मामला वहाँ से शुरू होता हो, लेकिन इसका जो पटाक्षेप है वो ईडी अपने सुपरविज़न में करेगी। तब तक इंतज़ार कीजिए ईडी अपना दायरा कहाँ तक कहाँ तक बढ़ाती है और कैसे कैसे लोगों तक पहुँचती है। शुक्रिया।
बायोम।
डॉक्टर बनने का है सपना, मगर सही गाइडेंस की है कमी, तो आए बायोम ranchi में सिर्फ मेडिकल की तैयारी के लिए एक बेहतरीन संस्थान, नीट और एम्स की तैयारी के लिए सन 2001 से मेडिकल प्रिपरेशन के लिए सबका भरोसेमंद संस्थान बायोम, हीनू एवं नगरा टोली ranchi.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.